हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel one to one classes पे। बहुत सारे लोगों के सवाल कमेंट सेक्शन में आए रहे हैं जो कि पूछ रहे हैं कि सर मेरा VERIFICATION STATUS अब तक अपडेट नहीं हुआ, सत्रह तारीख को भरा था, सोलह तारीख को भरा था, या मेरा VERIFICATION STATUS में आया नो मिस्टेक फाउंड। तो आज बात करूंगा कि किस किस VERIFICATION STATUS पर आपको किस तरीके से रिएक्ट करना है और आप आगे क्या स्टेप ले सकते हैं, उसके बारे में बताऊंगा आपको इस वीडियो में। बने रहिए जल्दी जल्दी फटाफट। दूसरी चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट कि बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर अपना आ, हमारा VERIFICATION वाला पेज नहीं खुल पा रहा है बिल्कुल भी, हम कैसे उसको ओपन करें, VERIFICATION वाला पेज नहीं खुल रहा हमारा बिल्कुल। तो भाई टेंशन ना लो, CBSE VERIFICATION गूगल पे सर्च करो, आपके सामने ये पेज खुला आ जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, आपके सामने कर देता हूँ, ये ऑटोमेटिकली आपको CBSE VERIFICATION के उसी पेज पर ले जाएगा जिस पेज पर आप पहले भी चेक कर रहे थे आपने VERIFICATION STATUS को। तो छोटी छोटी बात पे घबराने से अच्छा है सर्च करिए, ढूंढिए कैसे आप अपने VERIFICATION STATUS या प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं। सॉल्यूशन खुद ढूंढना पड़ता है, ढूंढना पड़ेगा। दूसरा, जिन लोगों को हमें कांटेक्ट करना होता है वो प्लीज बहुत जल्दी जल्दी सुबह पांच बजे, छह बजे, रात को दो बजे कांटेक्ट, you know ऐसे टाइम पे प्लीज कांटेक्ट मत करा करिए। आप नौ बजे, दस बजे के बाद कांटेक्ट करें तो ज्यादा सही है। ऐसा नहीं कि हम आपके लिए सारा दिन बिल्कुल ही फ्री हैं, ऐसा नहीं हो पाएगा बिल्कुल भाई। हम लोग स्कूल वगैरह भी करते हैं अपना, तो उस पर भी देना हो। फिलहाल VERIFICATION STATUS बता देता हूँ कौन कौन से फिलहाल हैं, जिससे आपको हिंट मिल जाए कि किस टाइप के VERIFICATION STATUS में आपको किस तरीके का रिएक्शन लेके चलना है। मैं आपके सामने यहाँ पर एक VERIFICATION STATUS सर्च कर रहा हूँ, बाद में मैं उसको रोल नंबर वगैरह को हाइड कर दूंगा, ठीक है, थोड़ा सा आपको हिंट देने के लिए। चलिए, एक VERIFICATION STATUS है अंडर प्रोसेस, ठीक है। अंडर प्रोसेस VERIFICATION STATUS का मतलब क्या होता है कि अभी CBSE आपके इस VERIFICATION STATUS पर पहुंचने वाला है या पहुंच चुका है। फिलहाल CBSE इस पे तहकीकात कर रहा है, वर्क कर रहा है पूरा पूरा, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे लोग कि सर मेरे रिमार्क का कॉलम खाली है, सर मेरे रिमार्क के अंदर भी लिखा हुआ आ रहा है under process to be pulled, दो दो बार लिखा हुआ आ रहा है। अरे भाई VERIFICATION STATUS को देखो, रिमार्क को देखने की जरूरत नहीं। रिमार्क का मतलब होता है उस अंडर प्रोसेस या जो VERIFICATION STATUS है ना, उसकी थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन को रिमार्क कहते हैं। अगर वहां पे इंफॉर्मेशन पूरी नहीं आ पाती तो रिमार्क में उस इंफॉर्मेशन को पूरा कर दिया जाता है। अब ये छोटी सी इंफॉर्मेशन अंडर प्रोसेस, इसमें क्या रिमार्क दें? ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, रिमार्क दोबारा लिख देंगे, यही अंडर प्रोसेस दोबारा लिख दो, और तो कुछ नहीं हो सकता।
तो ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसा VERIFICATION STATUS भी हो सकता है, ठीक है। मैं एक आधा बच्चे का और आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि बहुत बच्चों की अगर आप सर्च करेंगे या आपको अभी पता चलेगा तो बहुत सारे, बहुत सारा लिटरली मीन्स बहुत सारे लोगों के VERIFICATION STATUS अब तक अपडेट नहीं हुए बिल्कुल भी। और उसमें नो वन नोज कि क्या है क्या नहीं है प्रोसेस, कितना टाइम लग जाएगा कितना टाइम नहीं लगेगा, ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है। और अभी CBSE इस पे काम कर रहा है पूरा पूरा VERIFICATION STATUS पे, तो थोड़ा समय आपको रुकना पड़ सकता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा इंतजार तो करना पड़ेगा जब तक CBSE अपने इस VERIFICATION STATUS वाले काम को खत्म नहीं कर लेता। और अगला स्टेटस मैंने आपको बता दिया कि थर्टी, थर्टी फर्स्ट के बाद होना है। ये देखिए अंडर प्रोसेस अगेन एक और है बच्चे का। तो अंडर प्रोसेस का मतलब घबराने की जरूरत नहीं है यार, आपको बस वेट ही करना पड़ेगा। मेरे पास यहाँ बहुत सारे बच्चों के जिन्होंने अपनी डिटेल शेयर करी है, मैं आपको बहुत सारे बच्चों के दिखा सकता हूँ बाकायदा, और उनमें से मैक्सिमम बच्चों का स्टेटस यही है कि under process to be pulled या under process, basically under process again. So इसका मतलब यही है कि भैया अभी तहकीकात चल रही है, अभी काम चल रहा है, आपको थोड़ा समय रुकना पड़ेगा। You need to wait, you need to wait, you need to wait, ठीक है। दूसरा VERIFICATION STATUS क्या आया वो सुन लीजिए आप जरा, वो भी काफी बच्चों का आया है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ एक बारी, ठीक है। उसके बारे में भी पता चल जाए सबको तो ज्यादा अच्छा रहेगा, वो भी देख लीजिए एक बारी। चलिए, वो आया नो मिस्टेक फाउंड। अभी नो मिस्टेक फाउंड वालों को क्या करना है भाई, कुछ नहीं हो सकता। अब इसमें रिमार्क लिखा आया नहीं आया I don't know, कुछ का आया कुछ का नहीं आया, रिमार्क को छोड़ो फिलहाल। CBSE ने कह दिया कोई गलती नहीं है। अब इसको जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लोगे उतना फायदा तुम्हारा है। अगले स्टेप की तैयारी करो। अगर विश्वास रखते हो कि नहीं मैंने पेपर ठीक, मैंने आपको पहले ही बता दिया था VERIFICATION STATUS में चेंज बहुत कम बच्चों का आता है, बहुत कम। अगर किसी बच्चे का भी चेंज आया तो प्लीज वो अपनी मार्कशीट, अपनी चेंज स्टेटस को जरूर हमारे साथ शेयर करें। नंबर आपको पता है, नहीं तो आपको नंबर मिल जाएगा ऊपर यहाँ पर, आप इस नंबर पे प्लीज शेयर करिए, व्हाट्सअप ही करिएगा प्लीज, बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि लोगों को अवेयर करना बहुत कंपलसरी है इस चीज के बारे में। तो जिनका नो मिस्टेक फाइंड फाउंड आया है बेसिकली वो क्या करेंगे भाई, पहले तो अपने दिमाग को समझाओ, अपने आप से पूछो कि क्या आपको नोटबुक मंगानी है, क्या आप श्योर है कि नोटबुक मंगाने से ही संतुष्टि मिलेगी? अगर पूरा विश्वास है नहीं यार मैंने पेपर बहुत अच्छा करा था, टीचर ने मेरे मार्क्स नहीं बहुत तरीके से गलत तरीके से चेकिंग करी है, कुछ गलती करी है, हो सकता है टीचर ने गलत चेक कर दिया हो, हो सकता है टीचर भगवान नहीं है बिल्कुल भी, मैं साफ बताऊंगा बहुत गलतियां होती हैं क्योंकि हम लोग खुद CBSE रिवैल्यूएशन में, इवैल्यूएशन में बहुत अच्छे से एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं।
हर स्कूल का टीचर जो इवैल्यूएशन में आता है, जरूरी नहीं कि वो बहुत सारे बुक्स पढ़ के आया हो, वो एक बुक्स की तरफ सीमित हो सकता है, वो ग्रेजुएटेड पोस्ट ग्रेजुएटेड हो सकता है, लेकिन हो सकता है मजबूरी में ग्रेजुएट हुआ हो सकता है किसी भी ऐसी ऐसी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुआ हो, पोस्ट ग्रेजुएट हुआ, कोई गारंटी नहीं है कि वो टीचर है बाय प्रोफेशन है, शौक से है या मजबूरी में है, कुछ नहीं पता। हर इंसान के पढ़ाने का तरीका और पढ़ने का तरीका और समझने का तरीका और समझाने का तरीका अलग अलग हो सकता है, दिक्कत आ सकती है इसके अंदर भी। तो मैं तो साफ कहूंगा, देखो मेरे को कुछ नहीं मिलने वाला भाई, सीधी सी बात है, इसमें मेरे को कोई मतलब नहीं है। फिर भी मैं कहूंगा अपनी संतुष्टि के लिए अगर नोटबुक मंगानी है तो जरूर मंगाना। 500-700 खर्च होंगे, डेफिनेटली खर्च होंगे, लेकिन बहुत लंबे टाइम की संतुष्टि है कि अपनी गलती तो पता चल जाएगी यार कि गलती है क्या, और गलती पता करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जिनका नो मिस्टेक फाउंड आया है बेसिकली अपनी गलती पता करना चाहते हो तो नोटबुक मंगाओ। अब नोटबुक मंगाने से पहले करना क्या है, एक्सपर्ट की सर्च करना उससे पहले बहुत जरूरी है। क्या आप अपनी नोटबुक मंगा के दिखाओगे किससे, किससे इवैल्यूएट कराओगे आप? अगर आपको खुद इवैल्यूएट करनी नहीं आती, जो कि ऑब्वियस ही बात है, आपको क्या पता कि कहाँ पे मार्क्स कटने चाहिए, कहाँ पे मार्क्स मिलने चाहिए CBSE मार्किंग स्कीम के अकॉर्डिंग, वो एक्सपर्ट को पता है। जिसने CBSE के इवैल्यूएशन में पार्टिसिपेट करा है उस एक्सपर्ट को पता है कहाँ मार्क्स मिलेंगे, कहाँ मार्क्स नहीं मिलेंगे। ऐसा एक्सपर्ट ढूंढो, और अगर नहीं मिलता तो ऑब्वियस ही बात है हमारे पास हर सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स अवेलेबल है, क्योंकि हम ऑलरेडी पीजीटी हैं तो हमारे टच में सारे पीजीटी रहते हैं, टीजीटी रहते हैं, जो कि CBSE बोर्ड इवैल्यूएशन में जाते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। तो हमारे पास उनकी पूरी टीम है, तैयार है बिल्कुल कि जिस भी बच्चे को कोई एक्सपर्ट नहीं मिलता तो हमारे एक्सपर्ट्स उनकी हेल्प डेफिनेटली करेंगे और बहुत ही सही कीमत पर। देखो ऑब्वियसली बात है, फ्री में कोई नहीं करने वाला, मैं साफ कह रहा हूँ, झूठ बोलने की जरूरत नहीं है। एक बच्चे का मेरे पास मैसेज आया कि सर मैं सोच रहा हूँ कि मैं तो अपने सारे क्वेश्चन इवैल्यूएट करा लेता हूँ। मैं क्या पता है कितने क्वेश्चन आते हैं? तो उन्होंने कहा हाँ सर कितने? मैं क्या थर्टी फोर क्वेश्चन है लगभग। क्या होगा सर, थर्टी फोर हंड्रेड लग जाएंगे, लग जाएंगे। भाई थर्टी फोर हंड्रेड वहां पे खर्च करने उस बच्चे के लिए बहुत आसान है, लेकिन सबके लिए आसान नहीं है। तो अगर एक्सपर्ट एडवाइस मिल जाए, एक्सपर्ट की गाइडेंस मिल जाए और एक्सपर्ट कहे कि बस आप ये चार क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन ही चेक कराइए, अगर चेंज आया तो इन तीन चार के अंदर रहेगा, बाकी किसी में चेंज नहीं है। जो भी चेक करने वाला उसने बहुत अच्छी चेक कर रखी है, बस ये तीन चार क्वेश्चन में ही चेंज आ सकता है, बाकी किसी में चेंज नहीं आ सकता। तो उस थर्टी फोर हंड्रेड से आप थ्री हंड्रेड पे पहुंच गए या फोर हंड्रेड पे पहुंच गए। बात है कि अभी इनिशियली दो तीन चार सौ पांच सौ खर्च करके अगर आपके इतने सारे पैसे बचते हैं तो भाई क्यों सोच रहे हो, बचाने के ऊपर फोकस करो। और दूसरी एक्सपर्ट एडवाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक्सपर्ट ही बताएगा कि अगर मार्क्स बढ़ने चाहिए तो क्यों बढ़ने चाहिए, आपको रीजन लिखना पड़ेगा कि आपने इस बुक का रेफरेंस लिया, आपने एनसीईआरटी के इस लाइन का रेफरेंस लिया, आपको रेफरेंस देना पड़ेगा। बिना रेफरेंस के आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो रेफरेंस देना पड़ता है बुक्स का, इसके लिए आपको एक्सपर्ट की नीड पड़ेगी जो कि आपके जो भी चैलेंजिंग क्वेश्चन है उसमें आपको गाइड कर पाए कि ये अगर आंसर चेक करवाना है, रिवैल्यूएट कराना है तो क्यों कराना है और किस बेसिस पे कराना है, ये बहुत जरूरी है। तो एक्सपर्ट ढूंढिए, और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है एक्सपर्ट ढूंढने में तो हमारे एक्सपर्ट्स आपकी हेल्प के लिए हमेशा अवेलेबल है। आप हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट करके एक्सपर्ट की पहले से आप बता सकते हैं कि आपको इस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट की नीड पड़ेगी, ताकि हम पहले से एक्सपर्ट को अवेलेबल करा के रखें आपकी नोटबुक को रीवैल्यूएट कराने के लिए। और सबसे पहले आप ही का काम हो, क्योंकि एक काम बहुत छोटी ड्यूरेशन का है। थर्टी फर्स्ट मई और फर्स्ट जून को आपको कॉपी के लिए, नोटबुक के लिए अप्लाई करना है। और मान के चलिए ऑनवर्ड सेकेंड जून से आपको नोटबुक मिलनी शुरू हो जाएगी। सेकेंड जून, थर्ड जून, ये दो दिन आपको मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद आपको फोर्थ फिफ्थ के अंदर अपनी कंप्लेन रजिस्टर करानी है जी, ये क्वेश्चन रिवैल्यूएट कराओ, ये क्वेश्चन कराओ, ये क्वेश्चन कराओ। टाइमिंग बहुत छोटी है, काम बहुत ज़्यादा है, इसलिए जल्दी से अपने जो भी एक्सपर्ट हैं, जो भी हैं, उनको ढूंढो, उनसे बात करके रखो, उसके हिसाब से नोटबुक मंगाना। अगर एक्सपर्ट नहीं मिलता तो नोटबुक मंगा के कोई फायदा नहीं है, ठीक है। अपनी गलती आप देखना चाहो देख लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, लेकिन एक्सपर्ट गाइडेंस बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। बिना एक्सपर्ट गाइडेंस के मार्क्स बढ़वा पाने बहुत मुश्किल है बेटा, इसलिए प्लीज एक्सपर्ट ढूंढो सबसे पहले, उसके हिसाब से आप आगे की प्रोसेस करेंगे, ठीक है। और दूसरा, थर्टी फर्स्ट से पहले पहले सभी का VERIFICATION STATUS अपडेट हो जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं। किसी ने कहा सिक्सटीन को सर अपलोड करा, सेवनटीन को करा, अब तक नहीं आया, अब तक नहीं आया, आ जाएगा यार, कोई बात नहीं। रीजन टू रीजन में ये वेरी करता है। दूसरा, आपने कितने सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करा है ये वेरी करता है। ज्यादातर जिन लोगों ने एक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करा है उनका VERIFICATION STATUS जल्दी अपडेट होता है एज कंपेयर टू दोस्त जिन्होंने VERIFICATION STATUS तीन चार पांच सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करो, क्योंकि एक सब्जेक्ट के लिए जल्दी जल्दी होना पॉसिबल है, पांच छह में टाइम लग जाता है। दूसरा, रीजन, रीजन पे बहुत डिपेंड करता है कि VERIFICATION STATUS कितने टाइम में अपडेट होगा। हमारा रीजन देहरादून रीजन है यहीं पर, ठीक है, तो इतने ज्यादा स्कूल्स या बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया नहीं है अपना, लिमिटेड है, तो जल्दी अपडेट हो जाता है स्टेटस। दिल्ली रीजन में, गुवाहाटी रीजन में, असम रीजन में, उधर कुरुक्षेत्र रीजन, बहुत सारे रीजन ऐसे हैं जिनमें बहुत अच्छी खासी भीड़ है, उनमें टाइम लग जाता है थोड़ा थोड़ा। तो आपके रीजन के हिसाब से भी आपके टाइम लग सकता है VERIFICATION का, लेकिन हो जाएगा, घबराओ मत यार, बिल्कुल भी हो जाएगा। थर्टी फर्स्ट से पहले आपको पता चल जाएगा। और अगर VERIFICATION STATUS अपडेट नहीं भी हुआ तो भी समझ जाना कि VERIFICATION STATUS के अपडेट होना कंपलसरी है नहीं है, कुछ नहीं पता। असली जंग नोटबुक मंगाने के बाद ही लड़ी जाएगी भाई, मैं पहले ही बता दूं। ये मत सोचना कि VERIFICATION STATUS में चेंज नहीं आया तो मुझे आगे नहीं बढ़ना, मुझे आगे नहीं बढ़ना। सिर्फ आप लोग एलिजिबल हैं जिन्होंने VERIFICATION के लिए अप्लाई करा था, सिर्फ वही लोग नोटबुक मंगाने के लिए एलिजिबल है, बाकी कोई नहीं मंगा सकता। बहुत लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि सर प्लीज एक बार कुछ भी कर दीजिए, CBSE से बात कर लीजिए सर प्लीज, हम लोग VERIFICATION कराना चाहते हैं, हम नोटबुक मंगाना चाहते हैं। भाई नहीं हो सकता, आप सो रहे थे अब सो जाओ, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। सिर्फ वही लोग जिन्होंने VERIFICATION करा रखा है, they are eligible for notebook. मंगा के देख लो गलती क्या हुई है। अगर पांच नोटबुक मंगाने का, पांच के लिए VERIFICATION कराया तो एक्सपर्ट से बात करो। अगर तीन नोटबुक में लगता है कि हाँ यार इन तीन में मुझे लगता है कि मार्क्स ज्यादा कम है, तीन नोटबुक मंगा लो। क्यों सोचो पांचों की पांचों मंगानी है। इवेल्युएट करो अपनी परफॉर्मेंस को, खुद इवेल्युएट करो, अपना दिमाग चलाओ, सोचो सोचो सोचो, उसके हिसाब से कदम उठाओ। बाकी हमारा साथ हमेशा आपके है, ठीक है। बेस्ट से बेस्ट गाइडेंस हमेशा आपको वन टू वन क्लासेस दिया जाए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भूलेगा दोस्तों। Thank you very much and God bless you all.